नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत है। लीजिए आज एक और कहानी के साथ प्रस्तुत हैं। नाम है इसका दो बांके और इसे लिखा है भगवतीचरण वर्मा जी ने। आइए शुरू करते हैं। शायद ही कोई ऐसा अभागा हो जिसने लखनऊ का नाम न सुना हो, और युक्त प्रांत में नहीं बल्कि सारे हिंदुस्तान में। मैं तो यहां तक कहने को तैयार हूं कि सारी दुनिया में लखनऊ की शोहरत है। लखनऊ के सफेदा आम, लखनऊ के खरबूजे, लखनऊ की रेवड़ियां, ये सब ऐसी चीजें हैं जिन्हें लखनऊ से लौटते समय लोग सौगात की तौर पर साथ ले जाया करते हैं। लेकिन कुछ ऐसी भी चीजें हैं जो साथ नहीं ले जाई जा सकती, और उनमें लखनऊ की जिंदा दिली और लखनऊ की नफासत विशेष रूप से आती है। ये तो वे चीजें हैं जिन्हें देसी और परदेसी सभी जान सकते हैं, पर कुछ ऐसी भी चीजें हैं जिन्हें कुछ लखनऊ वाले तक नहीं जानते, और अगर परदेसियों को इनका पता लग जाए तो समझिए कि उन परदेसियों के भाग खुल गए। इन्हीं विशेष चीजों में आते हैं लखनऊ के बांके। बांके शब्द हिंदी का है या उर्दू का, यह विवादग्रस्त हो सकता है। और हिंदी वालों का कहना है, इन हिंदी वालों में मैं भी हूं, कि यह शब्द संस्कृत के बंकिम शब्द से निकला है। पर यह मानना पड़ेगा कि जहां बंकिम शब्द में कुछ गंभीरता है, कभी-कभी कुछ तीखापन झलकने लगता है, वहां बांके शब्द में एक अजीब बांकापन है। अगर जवान बांका तिरछा ना हुआ तो आप निश्चित समझ लें कि उसकी जवानी की कोई सार्थकता नहीं। अगर चितवन बाकी नहीं तो आंख का फोड़ लेना अच्छा है। बाकी अदा और बाकी झांकी के बिना जिंदगी सूनी हो जाए। मेरे ख्याल से अगर दुनिया से बांका शब्द उठ जाए तो कुछ दिल चले लोग खुदकुशी करने पर आमादा हो जाएंगे। और इसीलिए मैं तो यहां तक कहूंगा कि लखनऊ बांका शहर है, और इस बांके शहर में कुछ बांके रहते हैं जिनमें गजब का बांकपन है। यहां पर आप लोग शायद झल्ला कर ये पूछेंगे, म्या ये बांके है क्या भला, कहते क्यों नहीं? और मैं उत्तर दूंगा, आप में सब्र नहीं। अगर उन बांकों की एक बांकी भूमिका नहीं हुई तो फिर कहानी किस तरह बांकी हो सकती है? हां, तो लखनऊ में रईस हैं, तवायफे हैं, इन दोनों के साथ शोहदे भी हैं। बकौल लखनऊ वालों के ये शोहदे ऐसे वैसे नहीं हैं, अरे ये लखनऊ की नाक हैं। लखनऊ की सारी बहादुरी के यही तो ठेकेदार हैं, और ये जान ले लेने और जान दे देने पर आमादा रहते हैं। अगर लखनऊ से ये शोहदे हटा दिए जाएं तो लोगों का कहना है, अजी लखनऊ तो जनानों का शहर है, सोलह आने सच्चा उतर जाए जनाब, इन्हीं शोहदों के सरगनों को लखनऊ वाले बांके कहते हैं। शाम के वक्त तहमत पहने हुए, कसरती बदन पर जालीदार बनियान पहनकर उसके ऊपर बूटेदार चिकन का कुर्ता डांटे हुए जब ये निकलते हैं, तब लोग बाग बड़ी हसरत की निगाहों से इन्हें देखते हैं। उस वक्त इनके पट्टेदार बालों में करीब आधा पाव चमेली का तेल पड़ा रहता है। कान में इत्र की अनगिनत फुरहरियाँ खुसी रहती हैं और एक बेले का गजरा गले में और एक हाथ की कलाई पर रहता है। फिर ये अकेले भी नहीं निकलते, इनके साथ शागिर्द शोहदों का जुलूस रहता है। एक से एक बोलियाँ बोलते हुए, फबतियाँ कसते हुए, शोखियाँ हाँकते हुए उन्हें देखने के लिए एक हुजूम उमड़ पड़ता है। तो उस दिन मुझे अमीनाबाद से नखास जाना था। पास में पैसे कम थे, इसीलिए जब एक नवाब साहब ने आवाज़ दी, नखास तो मैं उचक्कर उनके इक्के पर बैठ गया। यहाँ यह बतला देना बेजा न होगा कि लखनऊ के इक्के वालों में तीन चौथाई शाही खानदान के हैं, और यही उनकी बदकिस्मती है कि उनका वसीका बंद या कम कर दिया गया है और उन्हें इक्का हाँकना पड़ रहा है। इक्का नखास की तरफ़ चला और मैंने मियाँ इक्के वाले से कहा, कहिए नवाब साहब, खाने पीने भर तो पैदा कर लेते हैं। इस सवाल का पूछा जाना था कि नवाब साहब के उद्गारों के बाँध का टूट पड़ना था। बड़े करुण स्वर में बोले, क्या बतलाऊं हुजूर, अपनी क्या हालत है, कह नहीं सकता। खुदा जो कुछ दिखलाएगा देखूँगा। एक दिन थे जब हम लोगों के बुज़ुर्ग हुकूमत करते थे, ऐशो आराम की ज़िंदगी बसर करते थे, लेकिन आज हमें उन्हीं की औलादों को भूखे मरने की नौबत आ गई। और हुजूर, अब पेशे में कुछ रह नहीं गया। पहले तो तांगे चले, जी को समझाया बुझाया, म्या, अपनी अपनी किस्मत, मैं भी तांगा ले लूँगा। ये तो वक्त की बात है, मुझे भी फ़ायदा होगा। लेकिन क्या बतलाऊं हुजूर, हालात दिनों दिन बिगड़ती ही गई। अब देखिए, मोटरों पर मोटरें चल रही हैं। भला बतलाइए हुजूर, जो सुख इक्के की सवारी में है, वो भला तांगे या मोटर में मिलने का? तांगे में पालथी मारकर आराम से बैठ नहीं सकते। जाते उत्तर की तरफ़ हैं, मुँह दक्षिण की तरफ़ रहता है। हजी साहब, हिंदुओं में मुर्दा उल्टे सिर ले जाया जाता है, लेकिन तांगे में लोग ज़िंदा ही उल्टे सिर चलते हैं। और जरा गौर फरमाइए, ये मोटरें शैतान की तरह चलती हैं, वो बला की धूल उड़ाती हैं कि इंसान अंधा हो जाए। मैं तो कहता हूँ कि बिना जानवर के आप चलने वाली सवारी से दूर ही रहना चाहिए, उसमें शैतान का फेर है।
इक्के वाले साहब और न जाने क्या क्या कहते, अगर वे या अली किनारे से चौंक न उठते। सामने क्या देखते हैं कि एक आलम उमड़ रहा है। इक्का रकाबगंज के पुल के पास ठहर कर रुक गया। एक अजीब समा था। रकाबगंज के पुल के दोनों तरफ़ करीब पंद्रह हज़ार की भीड़ थी, लेकिन पुल पर एक आदमी नहीं। पुल के एक किनारे करीब पच्चीस शोहदे लाठी लिए हुए खड़े थे, दूसरे किनारे पर भी उतने ही। एक खास बात और थी, पुल के एक सिरे पर सड़क के बीचों बीच एक चारपाई रखी थी और दूसरे सिरे पर भी सड़क के बीचों बीच दूसरी। बीच बीच में रुककर दोनों ओर से या अली के नारे लग रहे थे। मैंने इक्के वाले से पूछा, क्यों मियाँ, क्या मामला है? मियाँ इक्के वाले ने एक तमाशाई से पूछकर बतलाया, हुजूर, आज दो बांकों में लड़ाई होने वाली है। उसी लड़ाई को देखने के लिए ये भीड़ इकट्ठी है। मैंने फिर पूछा, ये क्यों? मियाँ इक्के वाले ने जवाब दिया, हुजूर, पुल के इस पार के शोहदों का सरगना एक बांका है और उस पार के शोहदों का सरगना दूसरा बांका। कल इस पार के शोहदे से पुल के उस पार के दूसरे शोहदे का कुछ झगड़ा हो गया और उस झगड़े में कुछ मारपीट हो गई। इस फिसाद पर दोनों बांकों में कुछ कहा सुनी हुई और उस कहा सुनी में ही मैदान बद दिया गया। अरे हुजूर, इन बांकों की लड़ाई कोई ऐसी वैसी थोड़े ही होगी, इसमें खून बहेगा। लड़ाई तब तक खत्म नहीं होगी जब तक एक बांका खत्म न हो जाए। आज तो एक आध लाश गिरेगी ही। ये चारपाइयाँ उन बांकों की लाश उठाने आई है। दोनों बांके अपने बीवी बच्चों से रुखसत लेकर और करबला के लिए तैयार होकर आवेंगे। उसी समय दोनों ओर से या अली की एक बहुत बुलंद आवाज़ आई। मैंने देखा कि पुल के दोनों तरफ़ हाथ में लाठी लिए हुए दोनों बांके आ गए हैं। तमाशाइयों में एक सख्ता सा छा गया है। सब लोग चुप हैं। पुल के इस पार वाले बांके ने कड़क कर दूसरे पार वाले बांके से कहा, उस्ताद! और दूसरे पार वाले बांके ने कड़क कर उत्तर दिया, उस्ताद! पुल के इस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, आज खून हो जाएगा, खून! पुल के उस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, आज लाशें गिर जाएँगी, लाशें! पुल के इस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, आज कहर हो जाएगा, कहर। पुल के उस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, आज कयामत बर्पा हो जाएगी, कयामत।
चारों ओर एक गहरा सन्नाटा फैला था। लोगों के दिल धड़क रहे थे, भीड़ बढ़ती जा रही थी। पुल के इस पार वाले बांके ने लाठी का एक हाथ घुमाकर एक कदम बढ़ाते हुए कहा तो फिर उस्ताद, होशियार। पुल के इस पार वाले बांके के शागिर्दों ने गगन भेदी स्वर में नारा लगाया, या अली! पुल के उस पार वाले बांके ने लाठी का एक हाथ घुमाकर एक कदम बढ़ाते हुए कहा तो फिर उस्ताद, संभलना। पुल के उस पार वाले बांके के शागिर्दों ने गगन भेदी स्वर में नारा लगाया, या अली! दोनों तरफ़ के दोनों बांके कदम ब कदम लाठी के हाथ दिखलाते हुए तथा एक दूसरे को ललकारते हुए आगे बढ़ रहे थे। दोनों तरफ़ के बांकों के शागिर्द हर कदम पर या अली के नारे लगा रहे थे और दोनों तरफ़ के तमाशाइयों के हृदय उत्सुकता, कौतूहल तथा इन बांकों की वीरता के प्रदर्शन के कारण धड़क रहे थे। पुल के बीचों बीच एक दूसरे से दो कदम की दूरी पर दोनों बांके रुके। दोनों ने एक दूसरे को थोड़ी देर गौर से देखा, फिर दोनों बांकों की लाठियाँ उठी, दाहिने हाथ से बाएँ हाथ में चली गईं। इस पार वाले बांके ने कहा, फिर उस्ताद। उस पार वाले बांके ने कहा, फिर उस्ताद। इस पार वाले बांके ने अपना हाथ बढ़ाया और उस पार वाले बांके ने अपना हाथ बढ़ाया। दोनों के पंजे गुथ गए। दोनों बांकों के शागिर्दों ने नारा लगाया, या अली! फिर क्या था? दोनों बांके ज़ोर लगा रहे थे। पंजा टस से मस नहीं हो रहा है। दस मिनट तक तमाशबीन सख्ते की हालत में खड़े हैं। इतने में इस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, गजब के कश हैं। उस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, बला का ज़ोर है। इस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, अभी तक मैंने समझा था कि मेरे मुकाबले का लखनऊ में कोई दूसरा नहीं। उस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, आज कहीं जाकर मुझे अपनी जोड़ का जमा मर्द मिला है। इस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, तबीयत नहीं होती कि तुम्हारे जैसे बहादुर आदमी का खून करूँ। उस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, तबीयत नहीं होती कि तुम्हारे जैसे शेर दिल आदमी की लाश गिराऊं लाश। थोड़ी देर के लिए दोनों मौन हो गए। पंजा गुथा हुआ है, टस से मस नहीं हो रहा है। इस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, झगड़ा किस बात का है? उस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, यही सवाल तो मेरे सामने है। इस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, पुल के इस तरफ़ के हिस्से का मालिक मैं। उस पार वाले बांके ने कहा, उस्ताद, पुल के इस तरफ़ के हिस्से का मालिक मैं। और दोनों ने एक साथ कहा, पुल की दूसरी तरफ़ से न हमें कोई मतलब है और न हमारे शागिर्दों को। दोनों के हाथ ढीले पड़े।
दोनों ने एक दूसरे को सलाम किया और फिर दोनों घूम पड़े। छाती फुलाए हुए दोनों बांके अपने शागिर्दों से आ मिले। बिजली की तरह यह खबर फैल गई कि दोनों बराबर की जोड़ पे छूटे और उनमें सुलह हो गई है। इक्के वाले को पैसे देकर मैं वहां से पैदल ही लौट पड़ा, क्योंकि देर हो जाने के कारण नखास जाना बेकार था। इस पार वाला बांके अपने शागिर्दों से घिरा चल रहा था। शागिर्द कह रहे थे, उस्ताद, इस वक्त बड़ी समझदारी से काम लिया, वरना आज लाशें गिर जाती, लाशें। उस्ताद, हम सब के सब अपनी जान दे देते, लेकिन उस्ताद गजब के कस हैं। इतने में किसी ने बांके से कहा, मूला स्वांग खूब भरे हो। बांके ने देखा कि एक लंबा और तगड़ा देहाती, जिसके हाथ में एक भारी सा लठ है, सामने खड़ा मुस्कुरा रहा है। उस वक्त बांके खून का घूंट पीकर रह गया। उन्होंने सोचा, भला उस्ताद की मौजूदगी में उन्हें हाथ उठाने का कोई हक भी है। धन्यवाद। नौटंकी तमाशा। किसी जमाने में ऐसे बांके रहते थे, ऐसे लठैत, ऐसे उस्ताद रहते थे, लेकिन डे बाय डे अब सिर्फ फुकरे और छिछोरे ही रह गए हैं बांके। उन्हीं पर यह एक व्यंग था, सिर्फ मुंह के शेर, मुंह के उस्ताद। चलिए, मुलाकात होगी अगली कहानी में। जय हिंद।